चुनाब आयूग ने पांच राज्जों में बधान सबा चुनाब की तारीखों का एलान कर दिया है तो बड़ी खबर आपको दिल्ली से बता रहे हैं बड़ी खबर आपको दिल्ली से बता रहे हैं और मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को बोटिंग होगी यानि कि मतदान होगा विधान सबा चुनाब को लेकर की मध्य प्रदेश में एक ही चरण में मतदान होगी चुनाबा युग ने घोशना करती है इसके अलाबा 36 गड़ में दो चरणों में मतदान होनी है 36 गड़ में 7 नवंबर को और 17 नवंबर को बोटिंग होगी पहला चरण 7 नवंबर को होगा और दूसरे चरणों में 17 नवंबर को बोटिंग होगी एक ही चरण में मुजूरम में बोटिंग होगी वहीं राजिस्थार में 23 नवंबर को मतदान होगे राजिस्थार में भी एक ही चरण में मतदान होगे इसके अलाबा तेलंगा नमें 30 नवंबर को मतदान होगे तेलंगा नमें भी एक ही चरण में मतदान होगे और बता देखो पांचो राज्जों में आज से आचार सहिंता भी लागो हो चुकी है तो बड़ी ख़बर आपको राजदानी दिल्ली से बता रहे हैं जहां पर पांच राज्जों में और तीन दिसंबर को मतगरना भी होगी नहीं कि काउंटिंग भी तीन दिसंबर को होगी पांचो में चुनाब की तारीखों का एलान कर दिया है तो बड़ी खबर दिल्ली से जहां पर चुनाब आयूग ने विधान सभा चुनाब का एलान किया है मध्यपरदेश, ठत्तिसगर, राजिस्थान, तेलंगाना और मिजोरम में चुनाब की तारीखों का एलान हो चुका है पांचो राज़ो में चुनाबी विगुलबच चुका है और बता दिकी पांच उलाज़ों में चुनाब आयूग ने चुनाब की तारीखों का एलान कर दिया है बता दिकी मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को मतदान होगा यानि की मध्य प्रदेश में एक ही चरण में मतदान होगी ये चुनाब आयूग ने एलान किया है बड़ी खबर आपको दिल्ली से और शतिस गड़ में दो चरनों में मतदान होगी। तिलंगाना में भी एक ही चुलन में मतदान होनी है पांचो राज्यों में आचार सहीता लागू हो चुकी है तो बता दे कि पांचो राज्यों में तीन दिसंबर को कौंटिंग होगी यानि कि मतगड़ना होगी तो दिल्ली से इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे है जहां पर पांचों राज्जों में बधान सभा चुनाब की तारीखों का एलान हो चुका है। चुनाब आयोग ने प्रेस कॉनफरेंस करके बधान सभा चुनाब का एलान किया है।